नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको दिमाग को तेज़ करने के लिए किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए। कभी-कभी यह ख्याल आता है कि दिमाग भी कितने काम की चीज़ है। इतना छोटा सा होकर भी हमारे पूरे शरीर पर यह नियंत्रण रखता है। दोस्तों, दिमाग की शक्तियों का अंदाज़ा भी हम नहीं लगा सकते हैं। यह हर दम हमारे लिए काम करता है। जब हमें दिमाग की ज़रूरत हो, यह हाजिर रहता है। हर बेशक थक जाए, लेकिन दिमाग चलता रहता है। वो बात अलग है कि जब हम दिमागी रूप से थक चुके होते हैं ना, तो खुद से यही कहते हैं कि आज दिमाग काम नहीं कर रहा है, लेकिन हम गलत होते हैं। उस समय भी हमारा दिमाग चल रहा होता है, वह हजार तरह के ख्याल बुन रहा होता है। उस समय भी दिमाग में वह सभी चिंताएं, वह सभी ख्याल चल रहे होते हैं जिसे हम पूरा करना चाहते हैं, लेकिन थकान के चलते दोष अपने दिमाग को दे देते हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि साइंस के मुताबिक इस सृष्टि में हर मनुष्य को एक जैसा दिमाग मिलता है, बस उसे कैसे इस्तेमाल किया जाए और कैसे सक्षम बनाया जाए, यह भिन्न-भिन्न लोगों पर निर्भर करता है। शायद आपको यह जानकर हैरानी होगी, लेकिन यह सत्य है कि दिमाग के पास बातों को याद रखने की कोई सीमा नहीं होती है। दोस्तों, जी हाँ, आप चाहें तो हजारों बातें, लाखों या फिर करोड़ों बातें भी अपने दिमाग में भर सकते हैं। दिमाग कभी भी यह नहीं कहेगा कि मैं भर गया हूँ और अब और बातें याद नहीं रख सकता। यह केवल हमारी मानसिक अवस्था होती है कि हम समय-समय पर जब बातों को दोबारा दोहराते नहीं हैं तो उन्हें भूलते चले जाते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको दिमाग को तेज़ करने के लिए किन चीज़ों का सेवन करना लाभदायक हो सकता है। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, अखरोट जो होता है ना, वो आपके दिल और दिमाग दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। यह अल्फ़ा इनोलेनिक एसिड के साथ-साथ अन्य पोषण तत्वों से भी भरपूर होता है। यह दिमाग तक पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन को पहुंचाकर रक्त संचार को बढ़ाता है, जिससे कि दिमागी क्षमता में इजाफा होता है।
इसके अलावा जैतून का तेल यानी कि ऑलिव ऑयल मोनोसैचुरेटेड फैट से भरपूर होता है, जो कि आपके दिमाग को लंबे समय तक स्वस्थ और सुरक्षित बनाए रखने में मदद करते हैं। वहीं ब्लूबेरी हो, स्ट्रॉबेरी या फिर ब्लैकबेरी, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर यह फल आपके दिमाग के लिए बेहद ही लाभकारी होते हैं। यह आपकी एकाग्रता में वृद्धि करने में भी सहायक होते हैं। इसके अलावा कॉफ़ी में भरपूर एंटीऑक्सीडेंट तत्व होते हैं, जो न केवल आपके तनाव को कम करने में मददगार होते हैं, बल्कि दिमागी क्षमता को बढ़ाने में भी मदद करते हैं दोस्तों। वहीं दोस्तों, आप दिमाग को तेज़ करने के लिए एवोकाडो का सेवन भी कर सकते हैं। इसमें पाया जाने वाला मोनोसैचुरेटेड फैट वैस्कुलर हेल्थ को बेहतर बनाता है और रक्त संचार में भी वृद्धि करता है, जिससे कि दिमाग की कार्य क्षमता में भी वृद्धि होती है दोस्तों। वहीं दोस्तों, आप इन चीज़ों का सेवन करने के अलावा भरपूर मात्रा में भी पानी पीजिए। हमारे मस्तिष्क का 85 फीसदी भाग पानी से बना हुआ है, जिससे यह स्पष्ट है कि पानी की कमी मस्तिष्क की कोशिकाओं में सिकुड़न पैदा कर सकती है। पानी की कमी मस्तिष्क की कोशिकाओं के साथ-साथ एकाग्रता और याददाश्त को भी प्रभावित करती है दोस्तों। इसीलिए दिन भर में छः से आठ गिलास पानी कम से कम ज़रूर पीना चाहिए। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।